नमः शिवाय। पहला और दूसरा वाक हम पढ़ चुके हैं। अब तीसरा वाक पढ़ते हैं। आई सीधी राह से गई न सीधी राह, सुषुम सेतु पर खड़ी थी, बीत गया दिन आह। जेब टटोली कौड़ी न पाई, माझी को दूँ क्या उतराई। सुषुम सेतु, सुषुम्ना नाड़ी रूपी पुल। जेब टटोली कौड़ी न पाई, कौड़ी न पाई यानी कुछ भी नहीं मिला। जेब टटोली आत्मा को जब टटोला, आत्मालोचन किया, मांझी ईश्वर रूपी नाविक, उतराई अच्छे कर्म रूपी मेहनताना। कवयित्री अपने जीवन का अंतिम समय नज़दीक जान करके अपना आत्मालोचन करते हुए सोच रही है कि उन्होंने अपने पूरे जीवन में क्या किया। वो कहती है कि आई सीधी राह से, जब मैं इस दुनिया में आई थी तब मैंने ईश्वर को प्राप्त करने के लिए बिल्कुल सीधा और सरल भक्ति के मार्ग को अपनाया। गई न सीधी राह, परंतु मैं उस भक्ति मार्ग पर सीधे सीधे रास्ते पर चल नहीं पाई, भक्ति मार्ग के सीधे रास्ते पर नहीं चल पाई और मैं रास्ता भटक गई और सांसारिक मोह माया के जाल में फंसी रही। और जब मुझे इस बात का ज्ञान हुआ कि मेरा सारा समय व्यर्थ हो रहा है, तब मैंने क्या किया, मैंने ईश्वर को प्राप्त करने के लिए हठ योग का सहारा लिया। सुषुम सेतु पर खड़ी थी, उन्होंने हठ योग का सहारा लिया। हठ योग बहुत ही कठिन होता है और लेखिका ने अपनी, कवयित्री ने अपनी हठ योग के द्वारा ईश्वर को प्राप्त करने की कोशिश की और जब उन्हें पता चला कि हठ योग द्वारा भी ईश्वर को प्राप्त करना बहुत कठिन है, बहुत मुश्किल है, तब उन्हें एहसास हुआ कि इस हठ योग के चक्कर में, सुषुम्ना नाड़ी को जागृत करने के चक्कर में उनका सारा जीवन बीत गया। वह सोच रही हैं, आत्मालोचन कर रही हैं कि जब ईश्वर रूपी नाविक उन्हें इस संसार सागर से पार लगाएंगे तो मैं उन्हें उतराई क्या दूंगी। जिस तरह से हम नदी पार करते समय नाविक को उतराई देते हैं, उसे कुछ पैसे देते हैं, उसी तरह जब हम इस जब हमें ईश्वर इस संसार सागर से पार लगाएंगे तब हमें उत, उन्हें उतराई में देने के लिए अच्छे कर्म करने होते हैं। तो लेखिक कवयित्री ने क्या किया कि वो हठ योग के चक्कर में पड़ी रही और उन्होंने अपने जीवन में कोई सत्कर्म, कोई अच्छा कर्म किया ही नहीं।
ईश्वर को देने के लिए सत्कर्म रूपी उतराई उनके पास है ही नहीं। वह जीवन के अंतिम समय में कोई पुण्य कार्य कर ही नहीं पाई। उनके पास ईश्वर को देने के लिए कुछ भी नहीं है और अब वह पछताने के अतिरिक्त और कुछ नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि सारा समय बीत चुका है। उनके जीवन का अंतिम समय पास आ गया है और अब वह केवल पछता ही सकती हैं, कुछ कर नहीं सकती। अंतिम वाक है, थल थल में बसता है शिव ही, भेद न कर क्या हिंदू मुसलमान। ज्ञानी है तो स्वयं को जान, वही है साहिब से पहचान। यहाँ पर इन पंक्तियों में कवयित्री ने बताया है कि ईश्वर कण कण में व्याप्त है। वह सबके हृदय में बसा हुआ है। इसलिए भेद न कर हिंदू मुसलमान, हमें हिंदू और मुसलमान जानकर के किसी व्यक्ति में भेदभाव नहीं करना चाहिए। ज्ञानी है तो स्वयं को जान, अगर कोई ज्ञानी है तो उसे खुद के अंदर झांकना चाहिए और अपने आप को जानना चाहिए। वही है साहिब से पहचान। साहिब यानी ईश्वर। कवित्री कहती हैं कि व्यक्ति को अपने भीतर झांक करके अपने आप को जानना चाहिए, क्योंकि वही ईश्वर से मिलने का एकमात्र साधन है। एकमात्र वही ईश्वर से मिलने का सहारा है कि हमें व्यक्ति को स्वयं के भीतर देखना चाहिए, स्वयं को जानना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। ओम नमः शिवाय।